मदप्रदेश में मौनसून की विदाई का समय आ चुका है 21 जून से मदप्रदेश में मौनसून का आगमन हुआ था जिसके बाद से लगातार भारी बारिश हुई प्रदेश के जादातर छेत्रों में इस वर्ष अच्छी बारिश दर्ज की गई है मौसम विभाग के सीनियर वेग्यानिको का कहना है कि ग्वालियर, भिंड, मुरेना, दतिया, शिवपूर और शिवपूर से मौनसून की विदाई होने लगी है इन छेत्रों में बारिश का अलट नहीं है हलाकि कुछ जिलो में अभी भी हलकी बारिश होने के अनुमान बताए जा रहे हैं पांच अक्टूबर के बाद जादतर जिलो में बारिश का सिलसिला पूरी तरह से समाप्थ हो जाएगा बुदवार को प्रदेश के जादतर जिलो में धूप खिली रही जिस वज़र से उमस बढ़ गई कई जिलों में बारिश का अलट जारी तो किया गया है लेकिन मौसम विभाग के मुताबिक 5 अक्टूबर तक मौन्सून की विदाई हो सकती है फिलाल मौन्सून की मजबूत प्रणाली प्रदेश में सक्रिय नहीं है जिसके चलते बारिश हुई भी तो जादा नहीं होगी 5 अक्टूबर के बाद प्रदेश से दिरे दिरे आप मौन्सून गायब हो जाएगा सबसे पहले ग्वालियर चंबल से इसकी विदाई का अनुमान जताया गया है अभी के लिए बस इतना ही आगे कोई और अपडेट आता है तो वो आपको खबर बेबाग के जरीए पता चल जाएगा इसलिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना न भूले और अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे भी लाइक और शेयर करना न भूले